टीवी आक्टर शिवीन नारंग को किसे परिचय की सरुवत नहीं है बात उस समय की है जब शिवीन नारंग सोनी टीवी केस रिवेंश थिलर में रुदर रॉय का किरदार निभा रहे थे वे जैनिफर विंगेट के अपोजिट कास्ट किये गए थे शो के कुछ दिन में ही लोगों को शिवीन का नए आवतार पसंद आया और जैनिफर के साथ उनकी कैमिस्ट्री की खूप तारिफ की लेकिन कम लोग जानते हैं कि इस शो के लिए शिवीन ने सलमान खान के शो बिग बॉस 13 का ओफर ठुकरा दिया था इस शो के ठुकराने का कारण शिवीन ने ये बताय था कि वो पहले एक अक्टर है और हमेशा रियालिटी शो से पहले फिक्शन रामा चुन्ना पसंद करेंगे उन्हें लगता है कि वो ऐसे शक्स नहीं है जो कि ये सोच के प्रोजेक्ट लेंगे कि वो उससे पॉपिलर हो जाएंगे उन्होंने कहा कि सबसे ज्यादा माइने रखता है कि वो अपनी कला और कॉशिल को कैसे दिखा पाते हैं उन्होंने ये भी कहा था कि वो रचनात्मा ग्रूप से पहले खुश होना जाते हैं बजाए सफलता के पीछे दौनने के। शिवीन को इस बात का कोई मलाल नहीं है कि उन्होंने बिग बॉस में हिस्सा नहीं लिया। बता दे कि बेहट 2 को कोरोना वाइरस में हमारी के कारण बंद कर दिया है। चैनल ने बिना किसी कहानी के अंध के शो को खत्म करने का फैसला लिया। जेनिफर और शिवीन ने इस बारे में निराशा जताई थी। लेकिन उन्होंने कहा कि शो एक फाइनाइट सिरीज है तो इसका अंध हो गया। शिवीन और जेनिफर के फैंस भी इस खबर से दुखी हुए थे। और चैनल से इन दोनों की जोड़ी को फिर से साथ देखने की इच्छा जताई थी। तो दोस्तों आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके सरूर बताएं।